तो मूवी की स्टार्ट होती ही हम एक औरत को देखते हैं, जिसके चारों तरफ़ बहुत सारे लोग बैठे होते हैं और वो एक मैजिक कर रही होती है। इस मैजिक में ऐसा लग रहा था कि जैसे वो किसी और दुनिया में है और दूसरी दुनिया से कोई इंसान उसे बता रहा था कि उसका कत्ल किसने किया है। इसके बाद हमें दो लॉयर्स दिखाए जाते हैं, जो कि अपने अपने कोर्ट में केस लड़ रहे होते हैं। उनमें से एक लॉयर तो ऐसा था जो कि बिल्कुल परफेक्ट था, यानी कि उसने आज तक कोई भी केस नहीं हारा होता। मीन दूसरी लॉयर को दिखाया जाता है, जो कि बहुत कम ही केस जीता होता है। इस टाइम वो अपने फ्रेंड का केस लड़ रहा होता है और इसमें भी उसका जीतना मुश्किल नज़र आ रहा था। लेकिन तभी उसकी असिस्टेंट वहाँ पर आकर उसकी हेल्प करती है, जिससे वो ये केस जीत जाता है। इसके बाद उसका यही फ्रेंड उसके असिस्टेंट को स्टोन से बना एक स्टेचू गिफ्ट करता है और उससे कहता है कि ये सोचने वाला स्टैचू है और जब कभी आप मुश्किल में हो और आप इसे कुछ कहें तो ये आपके साथ साथ सोचता है और यही नहीं, बल्कि आपकी मुश्किल को हल भी करता है। अब उस असिस्टेंट को ये बात अजीब भी लगती है और उसे ये स्टैचू पसंद भी नहीं आता, लेकिन फिर भी वो इसे गिफ्ट समझकर रख लेती है। इसके बाद हमें वो परफेक्ट वाला लॉयर दिखाया जाता है, जिसके सामने बैठा हुआ आदमी उसे कंग्रेट्स कहता है, क्योंकि उसने ये केस जीत लिया था।
私もカル マ先 生のように なりたい と思っています。
तो वो कहता है कि हाँ मैं जीत तो गया हूँ, लेकिन मैं आपके जैसा बनना चाहता हूँ, क्योंकि आपने भी तो आज तक कोई भी केस नहीं हारा।
私の ように？検事に なって40 年 間長い。
तो वो कहता है कि हाँ लेकिन एक बात याद रखना कि केस जीतने के लिए तुम जो कुछ भी करना चाहते हो, वो तुम कर सकते हो। नेक्स्ट सीन में हमें वो लड़की दिखाई जाती है, जिसे Phoenix के फ्रेंड ने स्टेचू गिफ्ट दिया था। इस लड़की का नाम मिया होता है, जो कि अपने केस की वजह से काफ़ी परेशान होती है और तभी वो स्टेचू से कहती है कि तुम मेरी हेल्प करो। और बस उसके फ़ौरन बाद ही जो चीज़ें उसे समझ नहीं आ रही होती, वो उसे समझ आने लगती है। इसके बाद हमें ये लड़की एक फ्लैट में दिखाई जाती है, जहाँ हमें पीछे से किसी की आवाज़ सुनाई देती है और वो इसी लड़की की आवाज़ होती है, जो कहती है कि मैं काफ़ी टाइम से इस केस पर काम कर रही हूँ और ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड केस है और मुझे ऐसा लगता है कि हम सब मुसीबत में हैं। वो Phoenix से कहती है कि मैं कल सुबह तुमसे मिलना चाहूँगी और हम इस पर डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट सीन में Phoenix जब मियाँ से मिलने जाता है तो वो देखता है कि मियाँ की तो डेथ हो गई है, यानी कि किसी ने उसका murder कर दिया है। वहीं पर उसे एक लड़की भी दिखाई देती है और वो उसे पूछता है कि तुम कौन हो? और जब भी एंबुलेंस को कॉल करने वाला होता है कि तभी वहाँ पर कुछ लोग आ जाते हैं। ये लोग वहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आए थे और तभी उन्हें वहाँ एक पेपर पर माया लिखा हुआ दिखाई देता है। उस पर खून से माया लिखा हुआ था और जो लड़की मिया के पास थी उसका नाम भी माया था। अब उस लड़की को अरेस्ट कर लिया जाता है जो कि मिया के पास खड़ी हुई थी। ये लड़की माया उस मरने वाली लड़की की बहन थी। अब वो सबको बताती है कि जब मैं छोटी सी थी तब मेरे फादर की डेथ हो गई थी और जहाँ तक सवाल रहा मेरी मदर का, मैं नहीं जानती कि वो कहाँ है। मेरे पास सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरी बहन ही तो थी। अब Phoenix माया से कहता है कि तुम परेशान मत हो, तुम्हारा केस मैं लड़ूँगा। तो Phoenix उससे पूछता है कि तुम वहाँ पर क्यों आई थी? तो वो कहती है क्योंकि मेरे पास मेरी सिस्टर की कॉल आई थी और उसने मुझे बताया था कि मुझे एक ऐसा स्टैचू मिला है जो कि सोच सकता है और तुम्हें तो टॉयज पसंद है, इसीलिए उसने मुझे अपने ऑफ़िस बुलाया। अब Phoenix इस केस पर काम करना शुरू कर देता है। तब उसका दोस्त उससे कहता है कि तुम चाहे जो भी कर लो, लेकिन तुम ये केस नहीं जीत पाओगे क्योंकि तुम्हारा अपोनेंट माइल है। ये प्रोसिक्यूटर वो है जो कि कोई भी केस नहीं हारता। नेक्स्ट सीन में हमें Phoenix दिखाया जाता है जो कि जाकर माइल से मिलता है। असल में Phoenix और माइल दोनों बचपन में फ्रेंड्स थे, लेकिन फिर बाद में किसी वजह से उनकी दोस्ती टूट गई। अब माया कोर्ट में आ जाती है और ये दोनों दोस्त एक दूसरे के आमने सामने आ जाते हैं इस केस को लड़ने के लिए। केस स्टार्ट होता है और माइल डिटेक्टिव को बुलाता है। डिटेक्टिव सबको बताता है कि पेज पर खून से माया लिखा हुआ था और वो खून भी किसी और का नहीं बल्कि मिया का था। तो Phoenix डिटेक्टिव से कहता है कि तुम्हें यकीन है कि वो खून मिया का ही था और तुम ये बात इतनी यकीन से कैसे कह सकते हो कि खून से माया का नाम मिया नहीं लिखा था? जिस पर डिटेक्टिव कहता है कि हाँ यकीनन उसी ने ही लिखा होगा। ये सुनकर Phoenix कहता है कि मिया की डेथ तो मौके पर ही हो गई, उसके पास टाइम नहीं था कुछ लिखने का। तब उसका प्रोसिक्यूटर जो कि बचपन में उसका दोस्त था उसे कहता है कि तुम जिस ऑटोप्सी रिपोर्ट की बात कर रहे हो वो तो आउटडेटेड है और मैं जिसकी बात कर रहा हूँ वो ज्यादा एडवांस्ड है और उसके हिसाब से उसके पास इतना टाइम था कि वो कुछ लिख सकती थी। इसके बाद ये अपना नेक्स्ट विटनेस पेश करते हैं जो कि सामने वाले होटल से एक रिपोर्टर था। वो बताता है कि रात में मैं लेमन टी पी रहा था, लेकिन तभी वहाँ पर एक अजीब सी लड़की आती है, यानी वो यहाँ पर माया की बात कर रहा था। वो बताता है कि माया ने अपनी बहन यानी मिया को मार दिया। तो Phoenix उससे पूछता है कि उसने किस चीज से मारा, तो वो कहता है कि उसने एक क्लॉक से मारा था उसे। तो Phoenix कहता है कि तुम्हें कैसे पता कि वो एक क्लॉक है, क्योंकि दिखने में तो वो एक स्टैचू है। और ये बात वो जज से भी कहता है कि दिखने में आपको ये क्लॉक लग रहा है या फिर स्टैचू, तो वो कहता है कि स्टैचू लग रहा है। तो Phoenix कहता है कि यही तो बात है, और इसे कैसे पता कि ये क्लॉक है, क्योंकि इसका हेड घुमाने से ही सिर्फ पता चलता है कि ये क्लॉक है। इसके बाद वो जज से कहता है कि आप इस पर इन्वेस्टिगेशन करें। यहाँ पर माया बताती है कि मेरी बहन ने मुझे कॉल करके कहा था कि ये क्लॉक अभी काम नहीं करता। वहाँ जज जब उस क्लॉक को यूज करता है तो वो ठीक से काम नहीं करता। तब Phoenix उस विटनेस से कहता है कि तुम तो कह रहे थे कि तुमने इस क्लॉक की आवाज सुनी थी, जबकि ये क्लॉक तो ठीक से काम ही नहीं करती और ये बस एक स्टैचू की तरह है। इसके बाद Phoenix उस विटनेस से पूछता है कि तुमने इस क्लॉक को कहाँ देखा था और तुम इसके बारे में इतना कैसे जानते हो, क्योंकि जहाँ तक मैं जानता हूँ ये क्लॉक तो बहुत कम जगहों पर ही सेल होती है। अब विटनेस को कुछ समझ नहीं आ रही होती और वो कह देता है कि मैं तो भूल गया। अब जज Phoenix से कहता है कि अब क्योंकि वो भूल गया है तो हम इस पर कुछ नहीं कह सकते, इसीलिए आप इस बारे में अगर कुछ और बताना चाहते हैं तो बताएं। अब Phoenix उस विटनेस से पूछता है कि आप वहाँ पर कर क्या रहे थे, तो वो कहता है कि मैं विंडो पर इसीलिए खड़ा हुआ था क्योंकि मुझे लैंप की गिरने की आवाज सुनाई दी गई थी और मैंने देखा कि वहाँ पर लैंप भी गिरा था। तो Phoenix उससे कहता है कि जहाँ पर खड़े होकर तुम देख रही थी वहाँ से तो लैंप दिखता ही नहीं और तुम्हें कैसे पता कि वहाँ पर लैंप है और वो गिर गया है। तभी प्रोसिक्यूशन विटनेस को बचा लेता है और उससे कहता है कि तुम्हें याद नहीं कि तुम उस ऑफिस में वायर टैपिंग के लिए गए थे। तो विटनेस कहता है कि हाँ हाँ मुझे याद है, मैं काफी टाइम पहले वहाँ पर वायर टैपिंग के लिए गया था और तभी मैंने वहाँ पर लैंप देखा था। अब Phoenix को कुछ भी समझ नहीं आती कि वो क्या करे, लेकिन तभी उसे उस लड़की की आवाज सुनाई देती है जिसकी डेथ हो गई है और वो उससे कहती है कि तुम केस नहीं हारे, तुम जीत चुके हो, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, तुम्हारे हाथ में सबूत है। उसके हाथ में एक पेपर था जो कि उसी लैंप की रसीद थी, यानी कि उसकी बाइंग की। तो वो जज को बताता है कि ये लैंप तो murder से कुछ टाइम पहले ही खरीदा गया था और ये आदमी वायर टैपिंग के लिए काफी टाइम पहले आया था, तो ये कैसे जानता है कि उस ऑफिस में लैंप पड़ा हुआ था।
私 もカルマ 先生のよう になりたいと 思って います。
अब वो जज को कहता है कि ये कह रहा है कि इसने लैंप देखा था, लेकिन असल में तो ये मिया का murder करने आया था।
私 のように。
अब court में शोर होने लगता है और इस case का फैसला माया के हक में हो जाता है, यानी कि उस विटनेस ने ही उस लड़की का murder किया था और माया जो कि मिया की बहन थी वो बेकसूर थी।
検事 になって40年 間無敗。
अब जब उस विटनेस को ले जाया जा रहा होता है तो ये लड़की माया शोर मचा देती है और उसे कहती है कि तुमने मेरी बहन को क्यों मारा। वो कहती है कि बहुत सालों पहले तुमने मेरी माँ के साथ भी गलत करने की कोशिश की थी और अब तुमने मेरी बहन को मार दिया। यहाँ पर Phoenix माया से पूछता है कि कोर्ट में तुम कह रही थी ना कि पंद्रह साल पहले तुम्हारी मदर के साथ किसी ने गलत किया था, तो बताओ उनके साथ ऐसा क्या हुआ था और तुम वैसा क्यों बोल रही थी। तो वो बताती है कि यही इंसान इन्हें जिसने कि उसकी बहन को मारा है उसका नाम मिस्टर वाइट है। इसने एक आर्टिकल लिखा था और वो आर्टिकल इसने मेरी मदर के खिलाफ लिखा था क्योंकि वो एक केस में किसी आदमी का साथ दे रही थी। अब Phoenix इस केस के बारे में स्टडी करने लगता है, तब उसे पता चलता है कि इस केस में जिस आदमी की डेथ हुई थी वो उसकी फ्रेंड के फादर थे, यानी वही फ्रेंड जो पिछले केस में प्रोसिक्यूशन था, यानी कि उसका अपोनेंट था, यानी कि माइल। अब इस केस को स्टडी करते करते वो सो जाता है, लेकिन तभी वहाँ पर माया आकर उसे एकदम से जगा देती है और बोलती है कि टीवी देखो। टीवी में न्यूज आ रही होती है कि एक आदमी का murder हो गया है और इसमें अरेस्ट किया गया है माइल को। अब Phoenix फौरन माइल के पास जाता है क्योंकि वो उसका बचपन का दोस्त था और वो उसकी हेल्प करना चाहता था। ये उससे कहता है कि मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा, तब वो कहता है कि मुझे तुम्हारी हेल्प की कोई जरूरत नहीं है, और भी बहुत सारे lawyers हैं और मैं किसी को भी अपने केस के लिए रख सकता हूँ। ये उसे काफी समझाने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं मानता और वहाँ से चला जाता है। इसके बाद जब ये वहाँ से जा रहा होता है तब इसके पास एक आदमी आता है और उससे कहता है कि मैं चाहता हूँ कि माइल का केस तुम ही लड़ो।
私 もカ ル マ先 生のよう になり たいと思っています。
तो Phoenix कहता है लेकिन माइल तो चाहता है कि मैं उसका केस ना लड़ूं।
私 のように。検事 になって 40 年間無 敗。
तो वो आदमी कहता है कि नहीं, तुमसे अच्छा कोई भी उसका केस नहीं लड़ सकता। अब Phoenix भी उसका केस लड़ने का फैसला कर लेता है। अब Phoenix माया के साथ उस लेक पर जाता है जहाँ पर murder हुआ था। वहाँ पर एक कैमरा होता है जो कि तभी पिक्चर बनाता है जब जोर से गॉड बोला जाता है, क्योंकि murder के दौरान सामने एक कपल था जो कि पिक्चर बनवा रहा था। लेकिन तभी लेक से एक काफी बड़ी क्रिएचर उठी और ये भी न्यूज देखी गई कि वहाँ पर murder हुआ है। इसके बाद Phoenix माइल के पास जाता है और उसे कहता है कि मैं तुम्हारे केस पर इन्वेस्टिगेट कर रहा हूँ। तो वो कहता है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो। और तभी हमें माइल के बचपन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर हम देखते हैं कि बच्चों के लंच बॉक्स की मनी जो कि उन्होंने इकट्ठी की थी वो चोरी हो गई थी और क्लास के सभी बच्चों ने Phoenix पर इल्जाम लगाया था। लेकिन तभी वहाँ पर माइल खड़ा हुआ था और उसने Phoenix को बचाया था। इसके बाद हमें क्लास में वो लड़का भी दिखाया जाता है जिसका स्टार्ट में केस Phoenix लड़ रहा था। तो Phoenix माइल को बताता है कि उस टाइम क्लास में तुमने मेरी हेल्प की थी और अब मैं तुम्हारी हेल्प करना चाहता हूँ। इन शॉर्ट मैं इस केस को लड़ना चाहता हूँ।
Phoenix माइल से कहता है कि मुझे सब बताओ कि उस रात क्या हुआ था और मुझ पर यकीन रखो। तब माइल कहता है कि उस रात मुझे एक आदमी ने बुलाया था और उसने कहा था कि वो मुझे मेरे फादर के केस के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन देगा। वो और मैं बोट में थी, लेकिन तभी वो आदमी खड़ा हुआ और उसने मुझे गन पॉइंट पर कर लिया। वो मुझे मारना चाहता था, लेकिन तभी मैं झुका और उसके बाद मुझे कुछ नहीं पता कि क्या हुआ और उस आदमी की डेथ हो गई। नेक्स्ट सीन में हम Phoenix को माया के साथ देखते हैं, जहाँ पर Phoenix माया को बता रहा होता है कि मेरा प्रोसिक्यूटर यानी जो मेरे अपोजिट केस लड़ेगा, उसने 40 साल से अब तक कोई भी केस नहीं हारा और 40 सालों में उसने सिर्फ एक ही छुट्टी ली है। अब केस स्टार्ट होता है और पहली विटनेस वो लड़की लाई जाती है जो कि उस बड़ी सी क्रिएचर को देखने के लिए उस लेक के पास बैठी हुई थी। वो बताती है कि रात के टाइम मुझे गोली चलने की आवाज सुनाई दी गई थी। वो कहती है कि मैंने देखा एक बोट में एक आदमी है जो कि दूसरे आदमी को शूट कर रहा है। वो बताती है कि मुझे वो आवाज दो दफा सुनाई दी गई थी। इसके बाद वो माइल के पास खड़े होकर कहती है कि मैंने उस पर्सन को देखा था जिसने गोली चलाई थी, यानी मारने वाले इंसान को। अब Phoenix इस बात को पकड़ लेता है और उससे कहता है कि तुम कह रही हो कि तुमने उस आदमी को देखा है और अगर हम इन पिक्स को देखें तो इसमें उस आदमी का फेस बिल्कुल भी क्लियर नहीं है, तो फिर तुमने ऐसा क्यों कहा कि तुमने उस आदमी को देखा था? यहाँ पर वो लड़की कंफ्यूज थी और वो बोलती है कि मैं बहुत खुश थी कि मैं किसी केस में जाऊंगी विटनेस बनकर। इसके बाद वो वहाँ से चली जाती है क्योंकि उसे कुछ भी समझ नहीं आ रही होती कि अब वो क्या कहे। उस लड़की के जाने के बाद जज प्रोसिक्यूटर से कहता है कि अब आप क्या कहना चाहते हैं? तो वो कहता है कि बोट में दो ही लोग थे, अब अगर एक इंसान मर गया तो जाहिर सी बात है कि दूसरे इंसान ने ही उसे मारा होगा। जिस पर Phoenix कहता है कि ऐसी बात नहीं है, मुझे एक ऑब्जेक्शन है। वो कहता है कि अगर एक इंसान मरा है तो जरूरी नहीं है कि दूसरे इंसान ने ही उसे मारा हो, ये जो इंसान मरा है वो खुद भी तो अपने आप को मार सकता है। सब लोग वहाँ पर शोर मचाने लगते हैं कि ये क्या कह रहा है। तब जज कहता है कि हम एक न्यू पॉसिबिलिटी को इग्नोर नहीं कर सकते और कहता है कि कल दोबारा कोर्ट का ट्रायल होगा। इसके बाद Phoenix और माया केस पर स्टडी करना स्टार्ट कर देते हैं और काफी चीजों को इन्वेस्टिगेट करते हैं। तभी उन्हें एक घर मिलता है और ये घर उस बोट वाले आदमी का था जिसकी बोट पर murder हुआ था। murder होने वाले आदमी का नाम हेमंत था। नेक्स्ट सीन में हमें Phoenix का फ्रेंड दिखाया जाता है जो कि अपनी एक क्रिएचर बनाता है और वो उसके अंदर हवा भरता है और वो ये भी बताता है कि जैसा कि बताया गया था कि लेक में क्रिएचर आई है, असल में वो क्रिएचर नहीं थी, वो बल्कि मेरा यही बनाया गया क्रिएचर था। वो कोई रियल क्रिएचर नहीं था बल्कि ये आर्टिफिशियल क्रिएचर था जो बाय मिस्टेक लेक में जाकर गिर गया और सबको लगा कि लेक में कोई क्रिएचर आ गया है। नेक्स्ट डे कोर्ट में उसी बोट के ऑनर को पेश किया जाता है जिसकी बोट पर murder हुआ था। वो आकर बताता है कि रात को मुझे भी शूट की आवाजें आई थी और वो ये भी बताता है कि मैंने इस आदमी को भी देखा था, यानी कि उसने माइल को देखा था, जो कि कह रहा था कि मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि मैं किसी का murder करूंगा। और तो और जब उस बोट के ऑनर से उसका नाम पूछा जाता है तो वो कहता है कि मुझे कुछ मेमोरी इश्यूज हैं, मुझे अपना नाम याद नहीं रहता। Phoenix कहता है कि मुझे दोबारा से बोट के केयर टेकर से कुछ सवाल पूछने हैं, उसे दोबारा पेश किया जाए। लेकिन तभी पता चलता है कि बोट का केयर टेकर तो कहीं चला गया है, जिस पर ये सारे लोग काफी हैरान होते हैं कि आखिर वो इतनी जल्दी कहाँ चला गया है। इसके बाद उस दिन के लिए तो वहाँ कोर्ट की पेशी खत्म हो जाती है। यहाँ पर Phoenix के पास वो डिटेक्टिव आकर कहता है कि मैं किसी भी सूरत उस बोट के केयर टेकर को ढूंढ कर ही रहूंगा। यहाँ पर Phoenix भी उसके घर जाता है जो कि लेक के पास ही था, लेकिन तभी उन्हें वहाँ पर murder का एक पूरा प्लान मिलता है, यानी एक पेज मिलता है जिसपे murder करने का पूरा मेथड लिखा हुआ था, यानी कि murder कैसे किया जाएगा। इसके बाद Phoenix माइल के पास जाता है और उसे सारी बातें बताता है, जहाँ पर माइल उसे काफी टाइम पहले की बातें बताता है, यानी जब उसके फादर का murder हुआ था। उसके फादर भी एक lawyer ही थे। वो बताता है कि जब मेरे फादर केस लड़ रहे थे तब उनकी प्रोसिक्यूशन में यही वाला lawyer था, यानी कि जो अभी Phoenix के सामने है, यानी जिसने चालीस सालों में कोई भी केस नहीं हारा। हुआ ये था कि जब ये आदमी यानी जिसने कभी भी कोई केस नहीं हारा, जब इसे पता चलता है कि माइल के फादर केस जीत रहे हैं और उनके हाथ एविडेंस भी लग गए हैं और ये वहाँ पर मौजूद था जहाँ पर कि माइल की फादर की डेथ हुई थी, और ये कहा जाता है कि माइल की फादर की डेथ माइल के हाथों ही हो गई। माइल के फादर से आकर एक आदमी लड़ने लगता है और यहाँ पर जब ये बच्चा देख रहा होता है कि उसके फादर से कोई लड़ रहा है तो वो बचाने की कोशिश करता है, लेकिन इसी सब के बीच उसके हाथ से गोली चल जाती है। अब जब ये दोनों बातें कर ही रही होती हैं तभी वो लड़की यानी Maya इनके पास आती है और इन्हें आकर बताती है कि वाइट का murder हो गया है, यानी उसे किसी ने मार दिया है। अब केस में टोटल तीन दिन थे, यानी जिनमें एग्जामिनेशन की जाएगी। अब तीसरे दिन से पहले Phoenix इस केस के बारे में और ज्यादा स्टडी करता है और उसे यामिनी योगी के बारे में पता चलता है और उसकी वाइफ का नेम भी पता चलता है और उसे पता चल जाता है कि योगी वही इंसान है जो कि उस केस में बच गया था। यहाँ पर हम माइल के फादर के केस की बात कर रहे हैं और ये इंसान वही आदमी है जो कि बोट का केयर टेकर है। तीसरे दिन केस स्टार्ट होता है और वही डिटेक्टिव उस बोट के केयर टेकर को कहीं ना कहीं से ढूंढ कर ले ही आता है। ये केयर टेकर बताता है कि मैं भागना तो नहीं चाहता था, लेकिन मुझे जाना पड़ा क्योंकि मुझे अपने पेरेंट्स के लिए खाना ढूंढना था। अब ये केयर टेकर अपने पेरेंट्स का नाम पोली बताता है। यहाँ पर Phoenix बताता है कि ये इंसान जो कि असल में बोट का केयर टेकर है, यही यामिनी योगी है, यानी कि जो आदमी पिछले केस से जुड़ा हुआ है। तब ये सुनकर जज कहता है कि यामिनी योगी तो वही इंसान है जो कि पिछले केस में यानी माइल के फादर के केस में मौजूद था, जिस पर Phoenix कहते हैं कि हाँ ये वही इंसान है, लेकिन ये कह रहा है कि इसे अपना नाम याद नहीं है। इसका कहना है कि इसकी याददाश्त जा चुकी है। तब इस बात को प्रूफ करने के लिए Phoenix कहता है कि तुम्हारे पेरेंट्स का नाम पोली है और यामिनी योगी की वाइफ का नाम भी पोली ही था। वो कहता है कि दोनों नेम सेम है, यानी यही वो इंसान है पोली का हस्बैंड। जिस पर प्रोसिक्यूशन कहता है कि ये क्या बात हुई, आप एक पैरट के नाम पर ऐसा कह रहे हैं, ऐसा कोइंसिडेंस भी तो हो सकता है। अब Phoenix विटनेस बॉक्स में पैरट को खड़ा करता है और उसे कहने लगता है कि आप मुझे केस के बारे में कुछ बताएं। अब पैरट ने क्या बताना था, उसने कुछ वर्ड्स याद किए हुए थे जो कि वो उस टाइम भी बोल रहा था। वो थे date of birth, date of marriage और डेट ऑफ डेथ। और ये पोली यानी योगी की वाइफ की ही डेट ऑफ बर्थ, मैरिज और डेथ थी। अब यहाँ पर Phoenix इस बात को प्रूव कर देता है। इसके अलावा वो कहता है कि अब मैं बोर्ड के केयर टेकर यानी योगी के फिंगरप्रिंट्स लेना चाहता हूँ, जिस पर वो कहता है कि केमिकल के यूज़ की वजह से आप मेरे फिंगरप्रिंट्स नहीं ले सकते। तो Phoenix योगी से कहता है कि murder तुमने किया था, हेमन को तुमने मारा था, क्योंकि तुम उनसे बदला लेना चाहते थे अपने पिछले केस का। यहाँ पर माइल भी सबके सामने खड़े होकर बता देता है कि मैंने अपने फादर का murder किया था। वो कहता है कि चाहे जिस तरह से भी, बेशक कोइंसिडेंस था, हुआ तो मुझसे ही था। अब Phoenix माइल को बचाना चाहता था, इसीलिए वो कोर्ट से एक और दिन लेता है। अब जज कहता है कि क्योंकि यहाँ पर एक और केस खुल चुका है जिसके बारे में हम एग्जामिन करना चाहते हैं, तो इसीलिए इन्हें एक और दिन दे दिया जाता है। नेक्स्ट डे माइल जज को बता रहा होता है कि उस दिन ऐसा हुआ था कि मेरे फादर एविडेंस को देख रहे थे, लेकिन तभी एक आदमी आकर उनसे लड़ने लगा, क्योंकि उसे पता चल गया था कि कोर्ट की एविडेंस पता चल गए हैं। वो बताता है कि वो आदमी जो लड़ रहा था वो यामिनी योगी ही था। माइल कहता है कि जब मैंने देखा कि मेरे फादर के साथ कोई लड़ रहा है तो मैंने अपने फादर को बचाने के लिए गन फेंकी, लेकिन तभी गन से गोली चली और वहीं मेरे फादर की डेथ हो गई। अब यहाँ पर सबको लग रहा था कि माइल की वजह से उसके फादर की डेथ हुई थी, लेकिन तभी Phoenix कहता है कि मुझे ऑब्जेक्शन है, और वो ये कि जिस गन से फायर हुआ था उसमें एक नहीं दो बुलेट्स थी और वहाँ पर उस टाइम दो बुलेट्स का ही यूज हुआ था, लेकिन अगर देखा जाए तो एक ही बुलेट थी जो माइल के फादर को लगी थी, तो फिर दूसरी बुलेट कहाँ गई? अब जज उससे पूछता है कि तुम्हारे हिसाब से वो कौन हो सकता है जिसे माइल के फादर की डेथ से फर्क पड़ सकता है। अब यहाँ पर Phoenix अपने दिमाग का यूज करता है और कहता है कि माइल के फादर एक लॉयर थे और उनकी ऑपोजिट जो प्रोसिक्यूटर था वो उस टाइम उनके खिलाफ था, क्योंकि वो उस केस को हार रहा था और उसे इस बात से फर्क पड़ता था। उसकी एक रेपुटेशन थी जो खराब हो जाती और वो ही माइल के फादर को मार सकता था। अब वो कहता है कि क्रिमिनल के अंदर ही इस टाइम वो बुलेट है। इसके बाद वो उस बुलेट को डिटेक्ट करने के लिए अपने फ्रेंड से कहता है कि वो अपना मेटल डिटेक्टर दे। अब इस मेटल डिटेक्टर का यूज करते हुए वो जज से कहता है कि मैं इस प्रोसिक्यूटर की बॉडी से चेक करना चाहता हूँ कि इसमें वो बुलेट है या फिर नहीं, क्या इसको गोली लगी थी या नहीं। इसके बाद उसे चेक किया जाता है और वो मेटल डिटेक्टर उसके शोल्डर के पास बोलता है, जिससे सबको पता चलता है कि जब माइल से शूट हुआ था तो वो सीधा जाकर प्रोसिक्यूटर को लगा था। अब क्योंकि प्रोसिक्यूटर केस को हारना नहीं चाहता था और उसके लिए जरूरी था कि माइल के फादर की डेथ हो, इसीलिए उसने वो दूसरी बुलेट जो बची थी उससे जाकर माइल के फादर को शूट करके मार दिया। अब जब सब कुछ रिवील हो जाता है तो वहाँ पर बोर्ड का केयर टेकर भी रिवील कर देता है कि मैंने ही हेमन को मारा था। वो इसलिए क्योंकि माइल के फादर वाले केस में हेमन ने ही उसे मजबूर किया था कि वो अपनी गलती को एक्सेप्ट कर ले, कि वो एक्सेप्ट कर ले कि उसने murder किया था जबकि उसने murder नहीं किया था, जिसकी वजह से सब लोगों ने उसकी इंसल्ट करना स्टार्ट कर दी और उसके घर के बाहर किलर के पोस्टर्स लगाना शुरू कर दिए। और इसी वजह से मेरी वाइफ ने भी सुसाइड कर ली, जिसकी वजह से मेरी जिंदगी खराब हो गई और मैंने हेमन से बदला लेने का डिसाइड कर लिया। इसके बाद इस केस से माइल को रिहा कर दिया जाता है और इस तरह से Phoenix अपने फ्रेंड यानी माइल की जान बचा लेता है। यहाँ पर उनका फ्रेंड भी ये रिवील करता है कि क्लास में जब पैसे चोरी हुए थे तो वो Phoenix ने नहीं बल्कि मैंने चुराए थे। यहाँ Phoenix और माइल भी केस में आगे काम करना स्टार्ट कर देते हैं, मगर इस बार दोनों एक दूसरे के ओपोनेंट बनकर नहीं बल्कि दोस्त बनकर। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। Thank you for watching.